नमस्कार दोस्तों हम आपको बताएंगे method of variation of parameter इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको method of variation parameter पढ़ाया था तो यह method of variation parameter का यह आपका second part है तो इस second part में क्या नया चीज हम आपको बताने वाले हैं यह आपको देखना है इसमें आप उसमें पिछले वाले में वारेशन आफ परामेटर जो था वो constant coefficient के लिए था अब इसमें method of method of variation parameter में पिए निकालने का और cf निकालने का तो वही पुराना method है जो आपको बताया जा चुका है तो इसमें method of variation parameter में क्या नया चीज आएगा यह आपको इसमें सीखने के लिए मिलेगा ठीक है तो आप बने रही हैं हमारे साथ हमारे चैनल के साथ पुर्षोत्तम math academy के शाथ में तो चलिए देखते हैं शुरू करते हैं इसमें तो बच्चों देखें यह आपके सामने है question solve the method of variation of parameter इस question को solve करना है तो इसमें आप देख रहे हैं कि variable आ रहा है इससे पहले वाले question में variable नहीं आते थे अब इसमें आपके सामने variable represent हो रहा है तो इस question को x square सब पूरे में डिवाइड कर देंगे ओके तो कर देते हैं डिवाइड d2y by dx square x square से डिवाइड करेंगे तो यह 2 और x square में x cancel हो जाएगा 2y x आएगा 1 plus x dy by dx plus 2 1 plus x by x square y x cube से x square cancel हो जाएगा तो x आजएगा बच्चों समझ में आ रहा है कैसे मैंने solve किया है तो इसका comparison करा देते हैं p q r से तो p की value कितनी हो जाएगे minus 2 by x 1 plus x और q की value हो जाएगी 2 1 plus x by x square okay r की value हो जाएगी x तो इसमें कौन सा हो रहा है यूज हो रहा है अब इसमें आपके दिमाग में होना चाहिए कि इसमें removal first derivative लगेगा कि normal formula method लगेगा कि part of cf लगेगा तो इसमें सबसे पहले हमारे दिमाग में यह click कर रहा है अगर p plus qx कर दें तो यह 0 हो सकता है तो यह पार्ट आफ cf लगेगा ठीक है और removal of first derivative में मैंने आपको technique बताया था इसमें q1 is equal to constant उस form में होता था जिसका perfect square निकलता था यहां perfect square आ नहीं रहा है तो आपके दमाग में click कर देना चाहिए इसमें रूबला आफ first derivative नहीं लेगा क्योंकि perfect square नहीं है तो p plus इसमें क्या करते हैं p plus qx करते हैं तो minus 2yx 1 plus x इस पूरे में x multiply कर देते हैं x 2 1 plus x by x square ओके तो इस x से x cancel हो जाएगा आपका कितना हैगा minus 2yx 1 plus x 2 1 plus x by x इस पूरा पूरा देखे कर गया है इस घटके क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा तो p plus qx इसको क्या कर रहा है satisfied कर रहा है तो इसका part of cf क्या होगा सोचिए अब इसमें आपका समझे revision भी चला है ठीक है बच्चों सोचिए part of cf क्या होगा के लिए मैं बताता हूँ y equal to x is the part of cf part of cf y equal to x इसका क्या हो जाएगा part of cf हो जाएगा अब हमारा ये u है अब हमें चाहिए v तो बच्चों आपके समने ये y equal to x is the part of cf निकल गया अब इसे हम क्या माननेंगे u मानने लिए ठीक है तो इसको हम मानते हैं u u equal to x is the part of cf part of cf बच्चों share करना subscribe करना मत भूलिएगा और एक like का बटन दबा दीजेगा तो हमें चाहिए v ठीक है हमें चाहिए v complete solution याद करिए complete solution इसका क्या लिखते थे y equal to u v लिखते थे यह हम revision कर रहा है ठीक है तो इसमें v हमें निकलना होता था निकल गया तो y equal to u into v लिखते थे complete solution हो जाता था लेकिन अब हमें focus करना है variation parameter पर हमको variation parameter पर ले जाना है तो v निकालने के लिए याद करिए formula होता था d2 by dx square p plus 2 by u due by dx into dvy by dx equal to r by u यह formula होता था था आपके समझे ठीक है तो बच्चों इस formula में अगर हम इसमें u की value put कर देंगे और वी निकाले कोसिस करेंगे वी निकल भी जाएगा तो आपका variation parameter इसमें लगी नहीं पाएगा बास में आई ना क्या नहीं लग पाएगा variation parameter नहीं लग पाएगा तो variation parameter इसमें apply करना है कैसे करना है यह आपको हम बताएंगे तो main use जो होता है variation parameter का main use बच्चों होता है variation parameter का निकालने लिए RHS Cip से निकलता है तो आर advertise निकालना है तो हमें सबसे पहले इसमें CF find out करना है तो CF कैसे पाउंट पाउंड करेंगे इसका जो रहे है यह QR कर देंगे हम भी अरे ऑशirt parameter के लिए RHS को 0 put करते हैं और साथ में U की P की ये सारी value put कर देते हैं ओके तो P की value आपकी क्या है चलिए ध्यान दीजेगा P की value पीछे से देखिए क्या थी minus 2 1 plus X by X plus 2 U की value X है और due by dx X का differentiation क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा dv by dx ये पूरी value क्या है 0 है अब इसको थोड़ा simplify करते हैं okay d2 by dx square plus दन दीजेगा इसमें क्या जाएगा minus 2 by X और ये अंदर multiply हो जाएगा ये minus 2 हो जाएगा X X cancel हो जाएगा 2 by X dv by dx equal to 0 ये पूरा क्या हो जाएगा कट जाएगा ओके तो आपका क्या बचाएगा d2 by dx square minus 2 dv by dx equal to 0 ये आपका बनेगा d square minus 2d into v equal to 0 इसका अग्यलरी बना लेते हैं m square 2m equal to 0 ये हम कामन कर लेते हैं ये minus 2 तो बच्छों देखिए यहां से ये cf निकल गया आपका ये v है v आपका solve हो गया v की value आ गई v equal to आया है c1 e की power 0x और c2 e की power 2x तो यहीं से y equal to u into v ये complete solution नहीं है u की value आपकी क्या है x है और v की value c1 e की power 0 1 हो जाएगा c2 e की power 2x हो जाएगा ok multiply कर दीजिए तो c1 x ok c2 x e की power 2x तो यह आपका जाएगा c1 y1 c2 y2 ok तो चलिए देखिए आगे तो y equal to आपका आया है c1 x c2 x e की power 2x तो y equal to c1 y1 c2 y2 ok तो y1 की value है x और y2 की value है x e की power 2x तो चलिए देखिए निकालते हैं y1 y2 dash और फिर y2 y1 dash तो y1 की value है x और y2 dash यहां first into second लगा दीजिए तो first यानि x differentiation second e की power 2x फिर 2x का differentiation क्या आजाएगा 2 आजाएगा plus second e की power 2x differentiation है first x का क्या हो जाएगा 1 minus y2 की value है x e की power 2x y1 dash x का differentiation क्या आएगा 1 अब इसको थोड़ा सा solve करिए multiply करेंगे x square e की power 2x into 2 तो बच्चों यह multiply हुआ x का x से multiply हुआ x square into 2 ठीक x का multiply इसमें करिए plus x e की power 2x यहां से क्या होगा धन दिजेंगा x e की power 2x इससे कर जाएगा तो यह आपका आएगा 2 x square e की power 2x ओके तो यह value हमने निकल लिया क्या value निकला y1 y2 dash y2 y1 dash ओके अब हमारा निकल कर आएगा पी आई ओके तो पी आई आएगा y1 u y2 b अब हमें यू निकलना है तो यू का फार्मूला ध्यान दीजेगा क्या होगा बच्चों y2 capital x y1 y2 dash y2 y1 dash into dx तो बच्चों y2 की value आपके सामने है y2 की value क्या है x e की power x अब capital x की बात होगी capital x क्या लिखा जाएगा तो धन दीजेगा जो capital x होगा आपका यहां से उठाया जाएगा capital x की value यहां से नहीं उठाया जाएगा यहां से हमें कोई मत्रब नहीं है हमें मत्रब कहां से है इस आर वाले से है तो जो यह आर वाली value है यह हमारा capital x होगा तो capital x की value है small x और इसकी value 2x square e की power 2x into dx अब यह e की power y2 में यहां e की power 2x था sorry उसके लिए इससे यह cancel हो जाएगा x x multiply हो जाएगा यह आपका x square cancel हो गया तो minus 1 by 2 1 into dx अब 1 का integration क्या होगा 1 का integration x होगा तो आपका यह u निकल गया ओके 1 का integration x होगा है ओके अब हमें चाहिए v तो v की value क्या आएगी y1 capital x y1 y2 dash y2 y1 dash into dx ओके तो यह जो y1 की value आई है y1 की value क्या थी धान दिजेगा तो बच्चों यह जो y1 की value थी वो थी x तो y1 की value यहाँ put करिए कोई भी गलती नहीं करना है x और capital x की value small x थी इसकी value कितनी आई थी 2 x square e की power 2x into dx अब यह x x multiply हो जाएगा x square आएगा 1 by 2 constant है e की power 2x उपर जाएगा into dx ओके तो e की power minus 2x का integration कर देंगे धान दिजेगा e की power minus 2x 2 divided by minus 2 यह multiply हो जाएगा कितना जाएगा minus 1 by 4 e की power minus 2x यह आपका b हो जाएगा तो यह बच्चों v निकल गया और यह बच्चों u निकल गया अब हम लिखेंगे pi तो यह आपका pi होगा pi क्या था y1 u और y2 v ओके तो y1 की value थी x और u की value कितने power minus 2x अब थोड़ा simplify कर देते हैं इसको कितना जाएगा minus 1 by 2 x square और इसको multiply करिए minus x by 4 e की power 2x यह multiply कर देंगे minus 2x हो जाएगा multiply में power add हो जाएगी तो कितना हैगा minus 1 by 2 x square x by 4 e की power कितना आएगा 0 e की power 0 1 हो जाएगा ठिक तो आपका minus 1 by 2 x square x by 4 तो बच्चों यह pi निकल गया है आपका आप complete solution लिखेंगे क्या लिखेंगे complete solution y equal to cf plus pi तो यह आपका pi आया है अब बच्चों आप सोच रहे हो कि cf क्या है तो cf में जहां से y1 y2 evaluate किया जाता है जहां से क्या निकला जाता है y1 y2 वहीं तो cf होता है तो y1 y2 कहां से निकल कर आया था यहां से ठीक है तो यह इतना आपका यह cf हो जाएगा बास्वन में आ रही है तो cf होगा c1 x c2 x e की पावर 2x ओके और pi आड़ कर देते हैं 1 by 2 x square x by 4 यह आपका complete solution निकल कर आया method of variation of parameter तो बच्चों यह question मैंने आपको बताया ठीक है एक बार हम आपको revision कराएंगे थोड़ा सा okay complete हो गया है तो method of variation of parameter solve करने के लिए यह आपके सामने question था variable coefficient का इसमें यहां पर one होना चाहिए है क्या होना चाहिए one होना चाहिए तो one होने के लिए सबसे पहले x square से डिवाइड कर दिया गया यह पी और q का form बन गया हम इसमें प्लस q x satisfied कर रहा था तो इसमें part of c of method लगेगा okay तो part of c of method लगेगा तो आपका यह यह हो जाएगा यू और complete solution यह लिखते थे यह मैंने आपको बताया कि ऐसा लिखा जाता था यहां पर complete solution नहीं होगा ठीक है तो हमें वी निकालना है वी निकालने के लिए formula यह आप याद कर दीजिए इसमें value put कर देंगे इसके rhs में यहां पर zero put करेंगे यहां जिरो put करके यहां से हमने वी निकाल दिया और वी निकालने के बाद में आपका यह भी निकल गया ठीक है तो y equal to u into v यहां पर आप चाहो तो cf लिख सकते हो यहां पर cf लिख देते हैं ओके तो यह जो आपका cf निकल रहा है यहां से हमारा y1 y2 evaluate होगा ओके तो y1 y2 करने के बाद में हम PII निकालेंगे और PII निकालेंगे बाद में cf plus PII कर देंगे अब आपके सामने हम कुष्ण देते हैं एक दो example रखते हैं यह है आपका कुष्ण है जैसे यह कुष्ण है आपके सौने तो इस कुष्ण को solve करना है method of variation parameter का यह देखिए आपका आ चुका ह के लिए हम PII वाला method huge करेंगे और cf निकालने के लिए हम इस तरह से solve करेंगे 1 plus P plus Q is the part of cf यहां पर e की power minus x is the part of cf हो जाएगा ओके y equal to uv लिखेंगे अब आप चाहो तो formula लगा के solve कर सकते हो इस example में दूसरे तरीके से किया गया है ठीक है आपको मैंने अभी question जो बता है उस method solve लगा के देखिएगा उससे भी आपका answer आएगा इन्होंने क्या किया है first derivative निकाला second derivative निकाला यहां उठाके put कर दिया और यह आपका v निकल गया है चिक अब यू आपका इतना आएगा minus 1 by 2 cos x हैगा और आपका v आपका इतना निकल कर आएगा यह आपका v है ओके फिर complete solution लिखोगे पी आई के लिए पी आई आपका इतना solve होगा ओके तो थोड़ा बाह calculation है बच्चों कोई भी चीज काठी नहीं होती है आप मेहनत करिए लगे रहिए ओके आपका यह final solution निकल कर आएगा आप को सिस करिए लगाने की पूरी मेहनत करिए ठीक है तो बच्चों आपके सामने variation parameter का question है आपका कहां से सुरू है 6 से लेकर 11 तक आपके सामने solution भी है answer भी लेखा हुआ है तो 6 से लेकर 11 तक आप try करिए हो सकता है इसमें कोई answer भी गलत हो क्योंकि HK10 में एकसर answer गलत रहता है ठीक है तो आप solve करिएगा जहां नहीं यह differential equation बहुत important है IIT gym के लिए और gate preparation के लिए तो differential equation आपका अगर prepare रहेगा तो question फासेगा जरूर ठीक है आपके competition examination में तो आपको यह differential equation बहुत अच्छे से तायार करना है बहुत मेहनत करिए पढ़िए बच्चों आप बहुत अच्छे बच्चे हो मेहनत करते रही है thank you very much like कर कर दीजेगा share कर दीजेगा comment करिएगा समझ में आया कि नहीं है